सांसद स्मृति इरानी अपने दो दिवसीय दौरे पर अमेठी पहुंची, जहां उनका भव्य स्वागत किया गया। इसके बाद स्मृति इरानी एक जन चौपाल में शामिल हुई, जहां महिला ने उन्हें घेर लिया। महिलाओं ने सांसद के सामने रोजाना हो रही दिक्कत और इल्जामों की झड़ी लगा दी, जिससे सांसद स्मृति इरानी नाराज हो गईं। नमस्कार, मैं हूं किरण, आप देख रहे हैं News Time Nation. सांसद स्मृति इरानी के सामने लगी इस भीड़ को देख रहे हैं आप, इसमें ज्यादातर महिलाएं और सभी की एक ही दिक्कत है, और वो दिक्कत है कोटेदार। जी हाँ, कोटेदार की मनमानी और घटतौली से ये महिलाएं खासा परेशान हैं, जिनके खिलाफ शिकायत लेकर ये महिलाएं सांसद के पास पहुंची। दरअसल अमेठी जिले में कोटेदार आम लोगों को परेशान कर रहे हैं। महिलाओं का आरोप है कि कोटेदार कम राशन तौलते हैं, अक्सर नेट कनेक्टिविटी का हवाला दे करके उन्हें राशन नहीं दिया जाता, तो कभी-कभी अंगूठा लगवाने के बावजूद कोटेदार उन्हें राशन नहीं देता। इस तरह की तमाम शिकायतें लेकर महिलाएं सांसद स्मृति इरानी के सामने जा पहुंची। महिलाओं की दिक्कतें सुनकर सांसद भी आग बबूला हो गईं। कोटेदारों की बची कुची शिकायतों के बाद विधवा महिलाओं ने जब अपनी दिक्कतें सुनानी शुरू की तो सांसद का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। महिलाओं ने बताया कि सारे पेपर सही होने के बावजूद उन्हें विधवा पेंशन नहीं मिल रही, जिससे वो खासा परेशान हैं। जितनी देर भी सांसद स्मृति इरानी जन चौपाल में रहीं, उतनी देर उनके साथ शिकायतों का सिलसिला जारी रहा और आखिर में सांसद सभी अधिकारियों को सख्त लहजे में हिदायत देते हुए जल्द से जल्द सारे मामले निपटाने को कहकर गईं। स्मृति
बहन या फिर वृद्ध बहन या दिव्यांग बहन या भाई जिनको पेंशन नहीं मिला है, जिन जिन का पेंशन का काम नहीं हुआ है, ये अधिकारी है, ये करप्ट।
इरानी का दावा है कि इस वक्त अमेठी में सभी को सरकारी योजनाओं का लाभ मिल रहा है, लेकिन इन महिलाओं ने उनके दावों पर भी सवालिया निशान लगा दिए, जिससे स्मृति इरानी अधिकारियों पर खासा नाराज हो गईं। अब देखना ये होगा कि आखिर महिलाओं की ये दिक्कतें कब दूर होती हैं। आपको हमारी ये खबर कैसी लगी हमें ये कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आप फेसबुक पर हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके पेज को फॉलो करें। साथ ही साथ अगर आप यूट्यूब पर हमारी ये खबर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।
सब्सक्राइब करें आपका अपना चैनल News Time Nation और हर खबर सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं। और हाँ, खबरें पसंद आ जाएं तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।